Welcome to exam tak. आज है 12 फरवरी और 12 फरवरी 2021 से बनने वाले सभी मोस्ट इंपोर्टेंट Current Affairs के क्वेश्चन हम लोग इस वीडियो में करने वाले हैं। साथ में मैं आपको हर एक क्वेश्चन के साथ में डिटेल में एक्सप्लेनेशन भी बताऊंगा, जिससे आपको Current Affairs के साथ साथ स्टैटिक जीके इंप्रूव हो जाएगा एंड साथ में आपको इंग्लिश की वोकैबुलरी भी मिलेगी। लास्ट में आपसे क्वेश्चन भी पूछूंगा जिसका आंसर आपको कमेंट बॉक्स में देना है, तो पूरा वीडियो ध्यान से जरूर से देखिएगा। इसकी क्विज एंड पीडीएफ आपको Telegram पर मिल जाएगी, सो मेक श्योर ज्वाइन जरूर से कर लेना Telegram चैनल को। स्टार्ट करते हैं आज का वीडियो। पहला क्वेश्चन कौन सा है और बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये वाला क्वेश्चन जो है ना आप लोग बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट है। हाल ही में कौन सा देश जो है संयुक्त राष्ट्र मानवाधिकार परिषद में फिर से शामिल हो गया है? बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट है। अब अगर बात की जाए तो कौन सा देश है जो कि अभी जो है United Nation Human Right Commission इसमें जो है फिर से शामिल हुआ है, तो ये है USA, United States of America. America जो है अब इसमें वापस से शामिल हो गया है। 2018 में डोनाल्ड ट्रंप ने जो है इसको छोड़ दिया था संयुक्त राष्ट्र मानवाधिकार परिषद को, क्योंकि इजराइल के जो मैटर हो गया था कुछ इस कारण से, ठीक है ना। लेकिन अभी जो है जो बिडेन ने वापस से इसको रीज्वाइन कर लिया है। अभी जो बिडेन आने के बाद जो है WHO को वापस ज्वाइन किया है। इसके अलावा पेरिस क्लाइमेट एग्रीमेंट जो हुआ था 2015 में उसको भी ज्वाइन किया, ठीक है ना। तो ये तीनों याद रखना है, Paris climate agreement, WHO and UNHRC, इन तीनों को जो है यूएसए ने वापस से ज्वाइन कर लिया है। आपको इंपॉर्टेंट याद रखना है। क्यों ज्वाइन किया है? Because of USA के फोर्टी सिक्स्थ प्रेसिडेंट जो है जो बिडेन, उनके कारण। ये है डेमोक्रेटिक पार्टी के एंड इन्होंने जो है रिपब्लिक पार्टी के जो डोनाल्ड ट्रंप थे उन्होंने जो भी फैसले लिए उनको काफी फैसलों को चेंज कर दिया। बाकी यूएसए की फोर्टी नाइन्थ और पहली महिला उपराष्ट्रपति कौन है? कमला हैरिस है, जो कि भारतीय मूल की भी है, इसलिए आपको याद रखना है वो forty ninth vice president of US है, ठीक है ना। यूएस की कैपिटल क्या है? वॉशिंगटन यूएस की कैपिटल है, पोटोमैक नदी के किनारे स्थित है। तो ये नदी भी याद रखना है, वॉशिंगटन किस नदी के किनारे? पोटोमैक नदी के किनारे। एंड यूएस की मुद्रा क्या है? तो यूएस डॉलर जो है ये है यहाँ की मुद्रा, इंपॉर्टेंट याद रखना। अब ये तो मैंने यूएस के बारे में बता दिया। अब है United Nation Human Right Commission के बारे में। ये जो है विश्व भर में मानवाधिकारों की रक्षा के लिए ये कमीशन स्थापना की गई थी 2006 में जो इसकी स्थापना की थी, ठीक है ना। तो लेटेस्ट ये कोई ओल्ड नहीं है, 2006 में स्थापना हुई थी। और हेडक्वार्टर्स कहाँ मिलेंगे? तो इसका हेडक्वार्टर्स न्यूयॉर्क नहीं मिलेगा, पेरिस नहीं, जेनेवा में है इसका हेडक्वार्टर, इंपॉर्टेंट याद रखना। पेरिस में किसका है? तो यूनेस्को, एफएटीएफ वगैरह इनका हेडक्वार्टर पेरिस में है। एंड न्यूयॉर्क में किसका है? तो न्यूयॉर्क में जो है यूएनओ का हेडक्वार्टर है। जबकि जो है इसका हेडक्वार्टर जेनेवा में, जहां पर WHO, WTO सारे तमाम सारे हेडक्वार्टर्स है जेनेवा स्विट्जरलैंड में। तो United Nation Human Rights Commission के बारे में आप, आपको इंपॉर्टेंट याद रखना। नेक्स्ट है सेकंड क्वेश्चन, बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट है ये भी। हाल ही में विजयनगर जो जिला है ये कर्नाटक का इकतीसवां जिला बना है, आपको याद रखना। ये जो विजयनगर डिस्ट्रिक्ट है ये बन गया है कर्नाटक का थर्टी फर्स्ट डिस्ट्रिक्ट, यानी कि अभी अगर पूछ लिया जाएगा आपको क्वेश्चन में सिंपली कि कर्नाटका में कितने जिले, तो थर्टी फर्स्ट है। अब सभी स्टेट के जिले याद नहीं रखने होते, लेकिन ये अभी लेटेस्ट बना है इसलिए याद रखना है। विजयनगर जिला जो होगा इसका जो है हेडक्वार्टर कहाँ मिलेगा तो हॉस्पेट सिटी जो है कर्नाटक में, वहां पर होगा इसका विजयनगर जिले में, क्योंकि विजयनगर साम्राज्य अगर आपने हिस्ट्री पढ़ी है तो जरूर से पढ़ा होगा विजयनगर साम्राज्य, और उसी के क्षेत्र को जो है विजयनगर जिले के रूप में घोषित किया है। यूनेस्को विश्व धरोहर स्थल जो हम्पी है वो यहीं पर विजयनगर जिले में ही स्थित होगी। आपको इंपॉर्टेंट याद रखना, तुंगभद्रा नदी के किनारे है हम्पी शहर कर्नाटका में, जो कि 31वें जिले विजयनगर में शामिल होगा। हॉस्पेट जो है ये इसका मुख्यालय है एंड बल्लारी जो जिला है उससे अलग किया गया है इसको विजयनगर को, आपको इंपॉर्टेंट याद रखना किस जिले से अलग किया तो बल्लारी जिले को। तो उपरोक्त तो सभी जो कथन है ये इंपॉर्टेंट है, तीनों पॉइंट आपको याद रखना है। बाकी अब कर्नाटका की बात है तो राजधानी क्या है, बेंगलुरु है राजधानी। तेरहवां एरो इंडिया शो कहां पर हुआ था, वो बेंगलुरु में ही हुआ था। वीर सावरकर फ्लाईओवर वो भी बेंगलुरु में। विश्व का सबसे तेजी से बढ़ता हुआ टेक हब सिटी कौन सा है, वो भी बेंगलुरु ही है। ये सभी आपको बेंगलुरु के बारे में याद रखना। बी एस येदियुरप्पा सीएम है और वजुभाई वाला जो है वो है कर्नाटका के governor. Bandipur, Tungabhadra, Nagarhole national park आप लोग याद रख लेना, काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट रहेंगे फ्रेंड्स, ठीक है ना। नेक्स्ट है तीसरा क्वेश्चन फ्रेंड्स, अगर आपको वीडियो अच्छा लगे, ये साथ में जो स्टैटिक जी के आपको समझाते हैं, डेली Current Affairs लाते हैं, इस सीरीज को सपोर्ट करने के लिए वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए एंड सब्सक्राइब करने के बाद जो बेल आइकन दिखती है उसको जरूर से दबा लेना, नोटिफिकेशन मिल जाएगा। और अपने दोस्तों को टैग नहीं किया इस वीडियो के लिए तो जरूर से उनको बता दीजिए कि भाई लोग देख लीजिए 10-15 मिनट का आपको भी कुछ फायदा हो जाएगा। नेक्स्ट थर्ड क्वेश्चन है, हाल ही में भारत और चीन के बीच में किस राज्य में पीछे हटने का फैसला हुआ? तो आप सभी को पता होगा अप्रैल 2020 से जो स्टैंड ऑफ बना हुआ था इंडियन आर्मी और चाइना के बीच में एलएसी पर, और ये कहां पर हुआ था? तो ये जो है पेंगोंग लेक जो है वहां पर पेंगोंग सो लेक जो है लद्दाख में ये स्टैंड ऑफ बना हुआ था। और अभी वहां पर जो है ये जो पीछे हटने का फैसला लिया, चाइना जो है फिंगर 8 तक चला जाएगा और भारत जो है फिंगर 3 तक जो है आने का ये फैसला हुआ है। ईस्टर्न कॉरिडोर, ईस्टर्न जो है उसकी वहां पर जो है ये लद्दाख में पोंगांग झील जो है पेंगोंग झील, वहां पर यह फैसला हुआ है। अभी जो रक्षा मंत्री राजनाथ सिंह ने कल इसकी डिटेल दी है, आपको इंपॉर्टेंट याद रखना। काफी सारी वार्ताएं हुई है और जून में तो आपको पता होगा कि यहाँ पर जो है हिंसक भी हो गए थे, हमारे जो है 20 जवान भी शहीद हो गए थे। तो ये पिछले साल से ही लगातार स्टैंड ऑफ बना हुआ था। अभी जो है यहाँ पर कुछ शांति बरती जाएगी। लद्दाख की अगर बात किया, लेह है लद्दाख की राजधानी, और लेह के पास में जो है ना भारत का पहला जियो थर्मल जो है पावर प्लांट स्थापित किया जाएगा। कल के वीडियो में मैंने आपको बताया था। लेह किस नदी के किनारे है, तो लेह जो है सिंधु नदी के किनारे स्थित है ये शहर। इसके अलावा अगर बात करें लद्दाख की, तो लद्दाख के प्रेजेंट टाइम में लेफ्टिनेंट गवर्नर कौन है? राधा कृष्ण माथुर इसके प्रेजेंट टाइम में लेफ्टिनेंट गवर्नर है, इंपॉर्टेंट याद रखना। ये देख सकते हैं आप लोग द हिंदू का यहाँ पर आर्टिकल है, parliament proceeding LAC stand off India China to pull back troops in phase manner, यानी कि अलग अलग तरीके से जो है व्यवस्थित तरीके से जो है अभी जो है वापस से स्टैंड ऑफ से पीछे हट रहे हैं दोनों ही देश, ये समझौता हो चुका है। ये देख सकते हैं Defence मिनिस्टर राजनाथ सिंह ने कल राज्यसभा में ये जानकारी दी, ठीक है ना।
नेक्स्ट अगर बात करें चौथे क्वेश्चन की, हाल ही में किस राज्य में कोविड योद्धा स्मारक बनने की घोषणा की गई है? तो बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट है कोविड योद्धा स्मारक, ये कहां पर बनेगा? ये कोविड में वो जो भी कोविड वॉरियर है उस राज्य से संबंधित जो शहीद हुए हैं, यानी कि जो डॉक्टर्स हैं या जो पुलिसकर्मी हैं जो उस दौरान शहीद हो गए, जिनकी डेथ हो गई, तो उन्हीं के याद के लिए जो है ओडिशा में ये बनाया जाएगा। उड़ीसा की कैपिटल जो भुवनेश्वर है वहां पर पूर्व मुख्यमंत्री बीजू पटनायक एक नाम से पार्क बना हुआ है, बीजू पटनायक पार्क, और वहां पर ये जो है भुवनेश्वर में बनेगा, इतना याद रखना आपको, ठीक है ना। उड़ीसा के भुवनेश्वर में बनेगा कोविड नाइनटीन कोविड योद्धा स्मारक, ये क्वेश्चन बनेगा, इंपॉर्टेंट है। इसके अलावा फायर पार्क भारत का पहला जो फायर पार्क भी भुवनेश्वर में खोला जाएगा। 2018 में हॉकी का वर्ल्ड कप भुवनेश्वर में हुआ था, अगला भी वहीं पर होने वाला है। अब ओडिशा की कैपिटल है भुवनेश्वर, आपको इंपॉर्टेंट याद रखना है। सीएम है नवीन पटनायक, बीजेडी पार्टी से संबंधित है। गणेशी लाल गवर्नर है प्रेजेंट टाइम में। और भीतरकनिका सिमलीपाल नेशनल पार्क जो है ये है आपको इंपॉर्टेंट याद रखना। इसके अलावा उड़ीसा में तूफान अध्ययन केंद्र भी स्थापित किया गया था उड़ीसा के बालासोर में, वो भी याद रखना उड़ीसा के बालासोर में। जब इसके अलावा आपको क्या याद रखना, उड़ीसा के बालासोर में ही डीआरडीओ का परीक्षण स्तर भी है, ये भी आपको याद रखना। डीआरडीओ जो है अपने सभी परीक्षण जो है उड़ीसा के बालासोर से ही करता है। तो ये सभी डिटेल याद रखनी। चिल्का झील तो आपको पता ही होगी, उड़ीसा राज्य में स्थित है, भारत की पहली रामसर साइट है। अभी भारत में रामसर साइट कितनी है? तो 42 हो गई है रामसर साइट। ये आपको जीके की ई बुक में लेटेस्ट अपडेटेड में मिल जाएगा, जो कि 16 तारीख को अपडेटेड वर्जन आपके लिए अवेलेबल होगा डाउनलोड करने के लिए। नेक्स्ट चौथा क्वेश्चन कौन सा है? हाल ही में किस देश के रॉबर्ट इरविन को wild life photographer of the year 2021 से सम्मानित किया? इस कैटेगरी, इसमें कौन सी कैटेगरी है? तो पीपल चॉइस अवार्ड, ये जो है सबसे फेमस है इसमें, और पीपल चॉइस अवार्ड ये मिला है किसको? रॉबर्ट इरविन को मिला है, आपको इंपॉर्टेंट याद रखना है। और ये किस देश के? ये ऑस्ट्रेलिया के हैं, आपको इंपॉर्टेंट याद रखना, ऑस्ट्रेलिया के हैं रॉबर्ट इरविन। और इन्होंने जो है पिछले साल जनवरी में जो ऑस्ट्रेलिया में आग लगी थी उनका एक फोटो खींचा था, और उसी फोटो के लिए इनको जो है wild life photographer of the year people choice award 2021 से सम्मानित किया है। बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट है, आपको याद रखना है। अब ऑस्ट्रेलिया ने जो है अपने राष्ट्रगान यानी कि नेशनल एंथम में भी एक वर्ड में चेंज किया था, तो वो क्वेश्चन भी बन सकता है। ऑस्ट्रेलिया से हमने क्या लिया था? समवर्ती सूची जो है संविधान में, वो कहां से ली थी? तो वो जो है ऑस्ट्रेलिया के संविधान से ली हुई है, ये आपको इंपॉर्टेंट याद रखना, ठीक है ना। इसके अलावा अगर बात की जाए ऑस्ट्रेलिया की, तो कैपिटल क्या है? कैनबरा है ऑस्ट्रेलिया की कैपिटल। स्कॉट मॉरिसन है ऑस्ट्रेलिया के प्रधानमंत्री, और मुद्रा है ऑस्ट्रेलियाई डॉलर, आपको याद रखना है। ऑस्ट्रेलिया के बारे में और क्या याद रखना, अभी ऑस्ट्रेलिया को हराया था भारत ने 2-1 से ऑस्ट्रेलिया में ही जाकर। उस सीरीज का क्या नाम था? बॉर्डर गावस्कर ट्रॉफी उस सीरीज का नाम था। इंपॉर्टेंट है एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से। हाल ही में किस राज्य ने मुख्यमंत्री विज्ञान प्रतिभा परीक्षा योजना को मंजूरी दी है? तो ये जो है मुख्यमंत्री विज्ञान प्रतिभा, विज्ञान में जो है छात्रों की रुचि जगाने के लिए ये जो है 9वीं कक्षा के स्टूडेंट्स के लिए शुरू किया, जिसमें 5000 की स्कॉलरशिप दी जाएगी।
एक हजार स्टूडेंट्स को। तो ये मुख्यमंत्री विज्ञान प्रतिभा परीक्षा जो है ये भी दिल्ली कैबिनेट ने इसको मंजूरी दे दी है। आपको याद रखना है जिसके भी आठवीं में सिक्सटी परसेंट से ऊपर होंगे वो इस परीक्षा में हिस्सा ले सकेंगे। बाकी ओबीसी वगैरह को आरक्षण है वो सब अपने को मैटर नहीं है। अपने को ये याद रखना एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से कि मुख्यमंत्री विज्ञान प्रतिभा परीक्षा योजना को जो है मंजूरी किस राज्य ने दी दी हाल ही में, तो ये दिल्ली कैबिनेट ने दी है। दिल्ली में केजरीवाल जी सीएम है, अनिल बैजल जो है वो है दिल्ली के उपराज्यपाल। आपको याद रखना जो उपराज्यपाल होते हैं वो होते हैं केंद्र शासित प्रदेश में और राज्यपाल होते हैं वो होते हैं स्टेट में, ठीक है ना। तो दिल्ली केंद्र शासित प्रदेश है और भारत में अभी जो है आठ केंद्र शासित प्रदेश है, नौ नहीं है, ये तुक्का मत लगाना, आठ है अभी केंद्र शासित प्रदेश। दिल्ली में जो है विधानसभा की सत्तर सीटें हैं, लोकसभा की सात सीटें हैं और राज्यसभा की तीन सीटें, आपको याद रखना। नेक्स्ट अगर बात करें छठे क्वेश्चन की, हाल में विज्ञान में महिलाओं और लड़कियों का अंतर्राष्ट्रीय दिवस, यानी कि विज्ञान के क्षेत्र में, गणित के क्षेत्र में, इंजीनियरिंग के क्षेत्र में, इनमें जो है महिलाओं और लड़कियों की भूमिकाओं को बढ़ाने के लिए, उनकी भूमिकाओं के जो है महत्व को दर्शाने के लिए ये दिवस मनाया जाता है। और ये कब मनाया जाता है? ग्यारह फरवरी को, आपको याद रखना है। कब से मनाना शुरू हुआ? दो हज़ार सोलह से यह हर साल मनाया जाता है, आपको याद रखना है ग्यारह फरवरी को। अब दो हज़ार इक्कीस में इसकी थीम क्या थी? Women scientist at forefront of the fight against COVID 19। और ये डे कौन मनाता है? तो यूनेस्को डे मनाता है, इंपॉर्टेंट याद रखना। यूनेस्को का हेडक्वार्टर पेरिस में है, United Nation Educational Scientific Cultural Organisation. आठ मार्च को अंतर्राष्ट्रीय महिला दिवस होता है, अट्ठाईस फरवरी को विज्ञान दिवस और दस नवंबर को होता है विश्व विज्ञान दिवस। अट्ठाईस को होता था राष्ट्रीय और दस नवंबर को होता है विश्व विज्ञान दिवस, ठीक है ना। नेक्स्ट सातवां क्वेश्चन है, हाल ही में किस भारतीय एयरपोर्ट को voice of the customer award से सम्मानित किया है? यानी कि कस्टमर सर्विस के लिए सबसे बेस्ट अवार्ड जो है ये इनको मिला है voice of the customer award, और ये मिला है बेंगलोर के केम्पगौड़ा इंटरनेशनल एयरपोर्ट को। बेंगलोर एयरपोर्ट का नाम याद कर लीजिए, केम्पगौड़ा एयरपोर्ट जो है यह है बेंगलोर एयरपोर्ट का नाम। बेंगलोर के बारे में आपको ऊपर डिटेल दे ही दी है। ये अभी बेंगलोर एयरपोर्ट को एक और नया अवार्ड मिला है, voice of the customer award. किस एयरपोर्ट को? बेंगलोर एयरपोर्ट को। यह हिंदुस्तान टाइम्स का आप लोग आर्टिकल पढ़ सकते हैं, Bangalore airport achieves ACI world's voice customer recognition. ये आप लोग देख सकते हैं कोविड नाइनटीन पेंडेमिक के बीच में भी बेंगलोर एयरपोर्ट ने काफी अच्छे से काम किया है। नेक्स्ट अगर बात करें आठवें एंड आज के लास्ट क्वेश्चन की, हाल ही में एसबीआई के अनुसार वित्त वर्ष 2020-21 में, ठीक है ना, यहाँ पर जो है बीस के साथ इक्कीस भी आएगा, यानी कि अभी जो है 2020 अप्रैल से लगाकर अभी 2021 में मार्च तक जो है भारत की जीडीपी क्रैश कितनी रह सकती है, तो माइनस सेवन परसेंट रह सकती है। पहले इसका अनुमान और भी ज्यादा था, लेकिन अभी जो है माइनस सेवन परसेंट कर दिया है। अच्छी बात है, अभी धीरे धीरे जो है इकोनॉमी अपनी पटरी पर लौट रही है और अगले साल यानी कि 2022 के लिए जो है ग्यारह परसेंट का अनुमान जताया है। काफी अच्छा अनुमान है, अच्छी खबर है सभी के लिए। और ये अभी एसबीआई ने अपनी रिपोर्ट जारी की है। एसबीआई जो है इंडिया का सबसे बड़ा पब्लिक सेक्टर का Bank है, स्टेट Bank ऑफ इंडिया इसकी फुल फॉर्म है। इसका हेडक्वार्टर है मुंबई में। स्थापना कब हुई थी? उन्नीस सौ पचपन में जो इसकी स्थापना हुई थी एक जुलाई को, और इसीलिए एक जुलाई को जो एसबीआई डे भी मनाते हैं, एक जुलाई को जीएसटी डे भी मनाते हैं, तो एक जुलाई को डॉक्टर्स डे भी मनाते हैं। तीनों याद रखना, इसके अध्यक्ष कौन है प्रेजेंट टाइम में? दिनेश कुमार खारा जो है वो है एसबीआई के प्रेजेंट टाइम में अध्यक्ष। ये सभी डिटेल आपको Current Affairs की बहुत ही काम आने वाली चीजें हैं और रेगुलर अगर आप लोग वीडियोस देखते हैं तो आपको काफी सारी चीजें ऑटोमेटिक याद हो जाएगी। ट्रिक व्रिक के पीछे मत भागो, आपको चीजें रेगुलर अगर आप लोग रेगुलर अपडेट रहेंगे तो आपको सब कुछ याद होने लगेगा। अब है यहाँ पर जो है आज इडियम फ्रेज मैंने शामिल किए हैं, वन वर्ड ऊपर टॉपिक गलत है। कित एंड किन का मतलब क्या होता है, यानी कि ब्लड रिलेशन, भाई बंधु कह सकता है, ठीक है ना। कित एंड किन का मतलब क्या है, भाई, अंकल, कजन वगैरह ये सब, तो इनको कहते हैं कित एंड किन, ठीक है ना। नेपोटिज्म वर्ड कह सकते हैं वन वर्ड में। नेक्स्ट कौन सा, लोव्स एंड फिशेस का मतलब होता है मटेरियल बेनिफिट, यानी कि अच्छा गुणवान जो होता है उसको कहते हैं material benefit, loaves and fishes. Next है मैन ऑफ आयरन, अगर कोई लोहे का आदमी है तो वो मैन, उसका जो है विल पावर कितना स्ट्रांग होगा, क्योंकि लोहा तो बहुत स्ट्रांग होता है। Man will with strong will power उसको कहते हैं man of the iron. Next कौन सा, मेयर्स नेस्ट, यानी कि मेयर्स का मतलब, मेयर का मतलब क्या होता है, घोड़ी होती है। अब घोड़ी, घोड़ी का घोंसला कभी होता है क्या? वो नहीं होता है। घोड़े को रहने के लिए स्टेबल में रखते हैं, ठीक है ना। ये वन वर्ड भी आता है, one the place where horses are keeps, ठीक है ना, तो उसको स्टेबल कहते हैं। तो मेयर्स नेस्ट में कभी नहीं रहते, यानी कि फॉल्स इन्वेशन है, गलत है, ये जो है बिल्कुल करेक्ट नहीं है। नेक्स्ट है मिडास टच। मिडास टच का मतलब होता है फाइनल टच, ऐसे कह सकते हैं, a man with extraordinary power to achieve something, ठीक है ना। तो मिडास टच का मतलब होता है फाइनल टच, ऐसे भी कह सकते हैं। अब एक कल के सवाल का आंसर, कल मैंने क्वेश्चन पूछा था भारतीय रेल विश्व की पहली प्रदूषण रहित रेल कब तक बन जाएगी, तो ये मैंने आपको बताया था 2030 तक जो है प्रदूषण रहित हो जाएगी, जबकि 2023 तक जो है इलेक्ट्रीफाइड हो जाएगी पूरी की पूरी तरह से। आपको याद रखना है इंडियन रेलवे के बारे में। अब आज का क्वेश्चन कौन सा है, तो भारत ने किस देश में शहतूत बांध निर्माण के लिए साझेदारी की है, और ये मैं आपको हिंट दे देता हूं कि ये भारत का पड़ोसी देश है, तो इस बारे में पूरी डिटेल कमेंट बॉक्स में छाप लीजिए। इसके साथ भारत का कितना बॉर्डर लगता है, कौन सा स्टेट इस देश के साथ जो है बॉर्डर शेयर करता है, पूरी डिटेल दे दीजिए। कब मिलते हैं एक नए वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद जय भारत।